तो एजी ने कहा तो कैसे कहा?
आप कह रहे हैं, आप एक, एक, एक बात आप कह रहे हैं कि मोदी डरे हुए हैं इसलिए कार्रवाई कर रहे हैं।
अरे मैं नहीं कह रहा, आप अपना कैमरा लेके जाओ, जो लोग अरविंद केजरीवाल को प्यार करते हैं उनसे पूछो, वो कह रहे हैं मोदी डरे हुए हैं।
प्रभु आपके पाप ने, दिल्ली के श्राप ने और शराब के नाप ने केजू को नाप दिया। एक चिट्ठी लिख दी ईडी को, ईडी इनको जवाब वापस लिख के भेजेगी कि भाई हम आपको इसलिए बुला रहे हैं।
एक एक करके।
आप हैं क्या?
लिखा है चिट्ठी, चिट्ठी पेश करो।
Are you above law? Are you above law? यहाँ पे अगर थाने में से किसी को समन आ जाए ना, हम लोग जितने यहाँ पे नॉर्मल आदमी हैं इंक्लूडिंग तहसीन पूनावाला, अगर थाने से ही समन आ गया ना थानेदार का कि ग्यारह बजे आ जाओ हाजिरी देनी है, हिम्मत नहीं है किसी की, कोई नहीं जाएगा।
लिखा है चिट्ठी।
आप अपने कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट का फायदा उठा रहे हैं। आप होते कौन है भाई?
थानेदार की चिट्ठी, थाने।
जैसा ये लोगों के साथ अत्याचार कर रहे हैं, अपने विरोधियों को बंद करे चले जा रहे हैं, पाकिस्तान बनाना चाहते हैं हिंदुस्तान को।
बाकी अगर अरविंद केजरीवाल के जेल जाने से भारत पाकिस्तान बन रहा है तो ये थ्योरी, ये थ्योरी ना जनता को हजम होगी ना किसी और को हजम होगी। भारत एक महान लोकतंत्र है और पाकिस्तान तो वैसे कभी नहीं बन सकता। पाकिस्तान का तो, पाकिस्तान का तो जन्म ही पचहत्तर साल का है, पुराना है। हमारा जन्म तो आधिकाल का है। हम बाप हैं और वो बेटे हैं। मतलब अपना नेता अंदर जाए तो भारत को पाकिस्तान बना दो।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है viral debate show के अंदर। दोस्तों आज की ये debate video अभी हाल ही में जो अरविंद केजरीवाल की न्यूज़ चल रही है, जिसके अंदर दोस्तों शराब घोटाले के मामले में ईडी ने अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया है, उसी मुद्दे पर दोस्तों आज की ये डिबेट होने वाली है, जिसमें दोस्तों बीजेपी के प्रवक्ता, आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता और कई अन्य मेहमान जो विपक्षी दलों के वो इस डिबेट के अंदर शामिल रहेंगे। दोस्तों आज की डिबेट काफ़ी धमाकेदार होने वाली है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर से देखे जाइएगा। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी जरूर से करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दो स्टेट्स के अंदर सरकार बना ली, दस साल के अंदर एक राष्ट्रीय पार्टी बन गई, तो किसी के तो पेट में दर्द होना ही था।
जी
और वो दर्द इतना ज्यादा हुआ कि एक आदमी की जो सबसे बड़ी ताकत है कि वो भ्रष्टाचार के विरुद्ध है, उसके ऊपर वही आरोप लगाओ और उसको बंद कर दो ताकि उसकी पार्टी खत्म हो। क्योंकि आज एक ही आदमी से उनको डर लगता है, वो जानते हैं कि आदमी उनके कंट्रोल में नहीं आ रहा, उनकी बात को मान नहीं रहा, तो या तो मान ले, टूट के उनके साथ में हो जाए। सवा साल से मनीष सिसोदिया जेल के अंदर है, एक रुपए की भी रिकवरी हुई? जब ईडी छापा मारती है, सीबीआई मारती है, दिखाती है ना ये पैसे मिले, ये सोना मिला, ये कागज मांगे।
सारी बातें सही। एक, एक, सुप्रीम कोर्ट से आज अपने अपनी पिटीशन विड्रॉ क्यों करी? अगर सब कुछ सही था तो सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं गए आप?
देखिए,
सुप्रीम कोर्ट से पिटीशन शुक्रवार को क्यों विड्रॉ करी? सुबह साढ़े दस बजे केस लगा हुआ था, विड्रॉ क्यों करा?
अरे भाई सुनो सुनो सुनो, दोनों जगह जब एक नीचे की कोर्ट में भी लगा हुआ, ऊपर भी लगा हुआ, दोनों में कैसे लगाते? दोनों में सेम मामले थे ना, तो नीचे लगा दी। अगर नीचे से मिल जाता है तो फिर ऊपर जाने की जरूरत क्या है? अगर नीचे से ही हमको मदद मिल जाती है तो ऊपर जाने की जरूरत क्या है? तो इसलिए नीचे कर लिया, एक से तो विड्रॉल करना था ना, दोनों केस सेम है, ये तो आपको भी पता है। सिंपली एक से विड्रॉल करनी थी।
आपने तो गिरफ्तारी इलीगल बोला था ना, पिटीशन कल लगाई थी।
हाँ तो उसमें यही है, हमारा स्टैंड वही है, हम अभी भी यही कह रहे हैं कि गिरफ्तारी इलीगल है, हम उसी स्टैंड के ऊपर खड़े हुए हैं, उसमें हट नहीं रहे कहीं से कहीं तक।
लेकिन लेकिन जी लेकिन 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 देखिए, गोवा चुनाव में रिश्वत का पैसा इस्तेमाल हुआ, मुख्य सरगना है अरविंद केजरीवाल। ये सिर्फ ईडी नहीं कह रही, कांग्रेस पार्टी भी यही बात कह रही थी। पॉइंट नंबर टू, ईडी ने के एसीजी ने क्या कहा, एसी एएसजी ने क्या कहा, इस मामले में आम आदमी पार्टी लाभार्थी रही है, लेकिन पार्टी का अपना कोई अस्तित्व नहीं है। इसलिए ईडी का मानना है कि आम आदमी पार्टी एक कंपनी है जिसके कामकाज में शामिल हर व्यक्ति को आबकारी नीति मनी लॉन्ड्रिंग में शामिल है। अब बताइए
यही एजीए कह रहे हैं। पहले तो कहते हैं कि ईडी, हाँ, एक पहले तो कहते हैं कि कोई लेना देना नहीं है ईडी से, है ना, वो अपने आप काम कर रही है, इंडिपेंडेंट एजेंसी है।
एएसजी एएसजी
उसके बाद में खुद ही कह रहे हैं कि जब तक सुप्रीम कोर्ट में एप्लीकेशन थी तब तक मैंने ईडी को कहा था कि ईडी तब तक कोई गिरफ्तारी का ना करे। कहा खुद एजी ने कहा तो कैसे कहा?
अच्छा, आप कह रहे हैं, आप एक, एक, एक बात आप कह रहे हैं कि मोदी डरे हुए हैं इसलिए कार्रवाई कर रहे हैं।
हाँ, अरे मैं नहीं कह रहा, आप अपना कैमरा लेके जाओ, जो लोग अरविंद केजरीवाल को प्यार करते हैं उनसे पूछो, वो कह रहे हैं मोदी डरे हुए हैं।
अरविंद केजरीवाल से आप लोग डरे हुए हैं इसलिए उनको फंसा रहे हैं।
प्रभु आपके पाप ने, दिल्ली के श्राप ने और शराब के नाप ने केजू को नाप दिया आज। सच्चाई यही है, आपके पाप ने और दिल्ली के श्राप ने। इनको दिल्ली वालों का श्राप लगा, इनको किस चीज को नहीं बेच दिया उठा के। ये इनोवा है करप्शन के, करप्शन के इनोवा जिसको कहते हैं, नए नए आइडियाज खोज के लाना कि कैसे करप्शन करना है। कुछ नहीं मिला, गरीबों की दवाई में करप्शन, जेनरिक मेडिसिन की क्वालिटी गिरा के उसमें करप्शन, जल बोर्ड में करप्शन। अभी तो हम लोग बात कर रहे हैं सिर्फ शराब घोटाले की ना, ये तो एक समन था, जल बोर्ड का भी समन गया हुआ, उसका क्या होगा? शिक्षा, शिक्षा पे समन गया हुआ, उसका क्या होगा? चार सौ छत्तीस लोगों को
नहीं, पर आप तो ऐसे कह रहे हैं अरविंद केजरीवाल ने जो काम किया उसमें भ्रष्टाचार ही है सिर्फ, पर उनको दिल्ली की जनता ने दो बार चुना।
बिल्कुल है, हाथ हाथ का भाई, हाथ कंगन को आरसी किया। देखिए एक मिनट, एशियन पेंट्स को भी उतरने में दस साल लगता है ना, उतर रहा है, उतर रहा है, उतरते हुए फाइनल डेस्टिनेशन सोचिए क्या नजारा होगा, क्या मजा आएगा, खूब गुजरेगी जब मिल बैठेंगे भ्रष्टाचार के तीन लाल, संजय सिसोदिया केजरीवाल, क्या मजा आएगा तिहाड़ में। एक लाइन की बात है, मुझे आप ही लोग बताइए, आपके व्यूअर्स बताएं कि कोई भ्रष्टाचार में पकड़ा गया, पूरे सबूत है, न्यायालय से बेल नहीं मिल रही है, वो जेल में है, तो लोकतंत्र खत्म हो गया? हाँ या ना? लोकतंत्र खत्म हुआ कि नहीं? इनके लिए खत्म हो गया। कांग्रेस कांग्रेस
आपको क्या लगता है लोकतंत्र खत्म हो गया अगर अरविंद केजरीवाल जेल चले गए? अपने हाथ खड़ा करें, कौन जवाब देना चाहता है इसके ऊपर? क्या कहना चाहती है? नहीं खत्म हुआ।
मोरल कोड ऑफ कंडक्ट का मतलब क्या है फिर?
अब अब
एक एक सेकंड, पब्लिक आप खड़े होकर बोलिए क्या कहना चाहती हैं?
पूछो, मोरल कोड ऑफ कंडक्ट का मतलब क्या है?
कि लोकतंत्र खत्म नहीं हुआ है। अगर अरविंद केजरीवाल जी जेल गए हैं तो वो अपने करप्शन, अपनी वजह से, अपनी गलतियों की वजह से जेल गए हैं।
अपनी गलती। आप, आपको आपको क्या लगता है, आप क्या कहना चाहते हैं?
और इनको किसने बताया ये? इनको किसने बताया? क्योंकि आप सही चला नहीं रहे।
हुआ है सर, अगर खत्म नहीं हुआ है तो एटलीस्ट चोट तो आई है, क्योंकि वो सीएम हैं एक्चुअल में करंट, और एक्चुअल नहीं सर, लेकिन इलेक्शन से ठीक पहले ऐसे भ्रष्टाचार कैसे आ रहे हैं?
सीएम भ्रष्टाचार करे तो उसको छोड़ देना चाहिए।
अच्छा।
वकील, वकील तो नहीं है आप? वकील है, वकाला वकील आपके साथ है, केस इनको दीजिए अपना।
अमित जी, अमित जी, अमित जी, अमित जी, अमित जी, उनका जवाब देना चाहूंगा बस एक बात का।
जी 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 हाँ दीजिए दीजिए, तीस सेकंड।
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि इस वक्त इलेक्शन के पहले उनको क्यों अरेस्ट किया गया। आप मुझे बताइए कि पिछले अक्टूबर से उनको समन्स जा रहे थे, नौ समन्स जा चुके हैं। क्या एक मुख्यमंत्री को जो लोकतंत्र के एक संवैधानिक पद पर बैठा हुआ, शपथ लेकर बैठा हुआ व्यक्ति है, अगर उसको जांच एजेंसी बुला रही है तो उसको जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए?
अरे वो जांच एजेंसी इनके साथ में, इनके साथ में गठबंधन में है।
क्यों नहीं गए? क्यों नहीं गए? नरेंद्र मोदी जब मुख्यमंत्री थे दो हज़ार नौ के चुनाव में, चुनाव के दौरान सात में चुनाव था, बारह में चुनाव था, नौ दस दो साल नरेंद्र मोदी जी को रोज दिन एजेंसी बुला के ग्रिल करती थी बारह बारह घंटे। कभी भारतीय जनता पार्टी ने बोला कि लोकतंत्र खत्म हो गया? सुना है किसी ने?
नहीं पर, पर, पर नहीं नहीं जी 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 जी
इन लोग के लिए लोकतंत्र खत्म हो जाता है।
इन्होंने क्या कहा, दोबारा से रिपीट किया और उनके ओपनिंग में भी कहा कि भाई अरविंद केजरीवाल के नौ समन्स है, क्यों नहीं गए, यही पूछा। ईडी में आप में से किसी को भी, बहन मैं आपसे पूछता हूं, अगर कोई पुलिस, यहां पर शायद आप पुलिस में, अगर नहीं, अच्छा गलती हो गई, अगर उन्होंने कहा तो, तो अगर आपको कोई पुलिस से समन किया, आप पूछोगे ना पुलिस को आप अक्यूज हो विटनेस हो, पूछोगे या नहीं पूछोगे? ईडी के अंदर वो कानून है, आप लोग वकील हो, कि आपको नहीं बताया जाएगा आप अक्यूज हो गया या, या आप विटनेस हो। इसके अलावा अगर ईडी आपको अरेस्ट करती है, अगर आपको ईडी अरेस्ट करती, सर
नहीं नहीं, काउंटर पॉइंट है, हाई कोर्ट को तो पता था ना ये अक्यूज्ड है कि विटनेस है। हाई कोर्ट ने जब
अब जवाब
अभी मेरे हर पॉइंट पे आप
प्रेयर को रिजेक्ट करा तो हाई कोर्ट को
अरे भाई हाई कोर्ट ने
चिल्लाओगे तो कोई दिक्कत
पता था ये अक्यूज्ड है कि विटनेस है।
आज बुलाया था,
एक सेकंड, एक सेकंड,
आज
हाई कोर्ट ने आज बुलाया था,
let's discuss fact.
हाई कोर्ट ने बुलाया था,
नहीं ना, हाई
हाई
तहसीन भाई
कोर्ट को तो
कोर्ट ने आज बुलाया था ना।
मैं जवाब दे दूं?
पता था कि ओके हाँ, Ajay Alok, Ajay Alok
प्लीज।
हाई
तीस सेकंड, then
बिल्कुल।
बिल्कुल इन्होंने
तीस सेकंड इनको दे दो यार, ये तो
मैं आ रहा हूं।
नहीं, बस दस सेकंड में जवाब दे दूंगा, मैं ज्यादा नहीं।
ये सीधे हमको गिरफ्तार करा दो, हमारा काम खत्म करो, हम तो दुखी हो गए।
सब अरे सबसे पहले आपका तो काम खत्म हो गया सरकार।
कर दो कर दो, ले चलो हमको।
अब एक मिनट, अब सुनिए सर, सबसे पहली बात कि आपने तहसीन भाई से फुटबॉल मैच की बात पूछी, ये पूरा क्रिकेट मैच बताते चले गए, आम आदमी पार्टी के बारे में कुछ नहीं बोला, दाएं बाएं goal post shift, technical point, इधर उधर, काम खत्म। ठीक है, मैं ये बोलता हूँ कि नहीं ठीक है, नहीं नहीं,
अरे उन्हें भी अपने आप को बचाना है, आप ऐसी बात कर रहे हो,
क्यों बचाना है? मैं छाती ठोकर खड़े
इनको ये राजनीतिक विश्लेषक है।
पॉलिटिकली बचाना है।
रहता हूं अपने पॉइंट्स पे,
जी जी जी, बोलिए
अब
क्यों बचाना
अपनी बात,
मैं ये कह रहा हूं कि ठीक है, आपको समन आया, आप पूछोगे कि आप एक्यूज्ड हो या आप विटनेस हो, लेकिन कहां पूछोगे? जाके पूछोगे? जाओगे तब ना पूछोगे। गए
रिटर्न में आना चाहिए,
अरे भाई
ही नहीं साहब,
रिटर्न में
रिटर्न को तो जाके कहां
रिटर्न में
आना चाहिए,
पूछोगे, ठीक है तो
एक मिनट, उसके बाद क्या,
रिटर्न में आना चाहिए,
जाके पूछोगे, तो
उसके बाद क्या उम्मीद करते हैं, उसके बाद
रिटर्न में आना चाहिए।
मजाक ही बना दिया।
क्या उम्मीद करते हैं? एक चिट्ठी लिख दी ईडी को, ईडी इनको जवाब वापस लिख के भेजेगी कि भाई हम आपको इसलिए बुला रहे हैं।
एक एक करके।
आप हैं क्या?
लिखा है चिट्ठी, चिट्ठी पेश करो, लिखा है चिट्ठी,
Are you above law? Are you above law? यहां पे अगर थाने में से किसी को समन आ जाए ना, हम लोग जितने यहाँ पे नॉर्मल आदमी है इंक्लूडिंग तहसीन पूनावाला, अगर थाने से ही समन आ गया ना थानेदार का कि ग्यारह बजे आ जाओ हाजिरी देनी है, हिम्मत नहीं है किसी की, कोई नहीं जाएगा। आप अपने कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट का फायदा उठा रहे हैं। आप होते कौन है भाई?
थानेदार की थानेदार की चिट्ठी आती है, अगर मुझे बुलाएगा तहसीन आप गिल्टी हो, आप विटनेस हो, वो चिट्ठी में लिखा
थानेदार तो बहुत दूर की बात है। अरे आपको देश में ईडी बुला रहा है और आप जा नहीं रहे।
देखो मेरा मेरा कोई घोटाला नहीं, सुनिए सुनिए, कोई घोटाला कोई घोटाला नहीं है, तो बिल्कुल बेकार बेकार।
अरे शराब घोटाला हुआ, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, शराब घोटाला हुआ ही नहीं, शराब घोटाला नहीं हुआ तो आपने आपने पॉलिसी क्यों बदली?
सुनिए पॉलिसी सर, आपने पुरानी पॉलिसी को बंद कर दिया।
पॉलिसी क्यों बदली?
आप अरे बदली कर, सुनो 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 सुनो, अरे बंद नहीं करी भाई, मेरी बात सुनो, नई पॉलिसी थी उसको लागू नहीं होने दिया, एलजी साहब ने उसको रोक दिया।
बदली क्यों? जैसे नाम सामने आया तो बदल दी दोबारा। हाँ बदली जी, वापस लिया ना, वापस लिया, सरकार ने वापस लिया, सरकार ने वापस लिया, एलजी ने नहीं वापस लिया, आपने वापस लिया।
अरे जब रोक दोगे तो क्या करोगे? अगर रोक दोगे तो क्या करोगे? मेरी बात तो सुनो, एलजी ने नई पॉलिसी को नहीं चलने दिया तो वापस तो करनी पड़ेगी ना, क्या करोगे?
ओके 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 ओके, अब रशिया कोरिया बनाना चाहते हो।
जबरदस्ती चला दोगे क्या?
भाई दक्षिण कोरिया में तो जनतंत्र ही है ना, नॉर्थ कोरिया में तो बिल्कुल राजशाही है।
मोदी जी का राज है वहां, वहां मोदी जी का राज है नॉर्थ कोरिया में, नॉर्थ कोरिया में मोदी जी का राज है, वो मोदी जी है, रशिया में भी मोदी जी है, हिंदुस्तान के पुतिन बने हुए हैं, हिंदुस्तान के पुतिन।
कौन सा कोरिया बोल रहे हो? आपके, आपकी, आपकी दिक्कत, आपकी दिक्कत, अब नॉर्थ कोरिया में मोदी जी आ गए। अरे इन लोगों का मानसिक संतुलन बिगड़ गया है, मैं कुछ मदद नहीं कर। देखिए जिस तरह से बिलबिला रहे हैं ना तीनों, वो बिलबिलाते रहेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आजकल एक नया दौर चल रहा है, भ्रष्टाचारी जो है थोड़ा ईडी तिहाड़ की सैर कर रहे हैं, और जो देशभक्त हैं वो सीमा की सुरक्षा के लिए प्रधानमंत्री भूटान की सैर कर रहे हैं ताकि चीन पे नकेल रख सके, और उसी चीन की, उसी चीन की
सैर ही तो कर रहे हैं प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री घूम
सारा जमीन
तरह वकालत करते हैं ये कांग्रेस पार्टी, और उसी चीन की तरह यहाँ का प्रजातंत्र चाहते हैं ये लोग।
रहे हैं, प्रधानमंत्री घूम रहे हैं। तुम पाकिस्तान
जी जी,
यहाँ का लोकतंत्र जिंदा है और भ्रष्टाचारी जाएंगे जेल, भ्रष्टाचारी जाएंगे जेल, भ्रष्टाचारी जाएंगे जेल, आपकी जगह तिहाड़, खूब मिलेंगे तीन लाल केजरीवाल, भ्रष्टाचार के लाल केजरीवाल।
चाहते हो हिंदुस्तान को, तुम हिंदुस्तान को पाकिस्तान बनाना चाहते हो, जैसे पाकिस्तान के अंदर होता ना, विरोधियों को उठा उठा के जेल में भेजते हो, वही तुम यहाँ करना चाहते हो। तुम विरोधियों को छोड़ना नहीं चाहते, तुम विपक्षियों को समझते नहीं हो। अरे को बनाते रहो, देखते हैं कौन लाल पीला सब देखेंगे, आने दो। अभी इन्होंने जैसा ये लोगों के साथ अत्याचार कर रहे हैं, अपने विरोधियों को बंद करे चले जा रहे हैं, पाकिस्तान बनाना चाहते हैं हिंदुस्तान को, वहां भी तो यही होता है।
बाकी देखिए ये भारत को पाकिस्तान बनाना चाहते हैं।
अमीश जी,
क्या भारत पाकिस्तान बन सकता है? पहली बात, हम इस्लामिक रिपब्लिक नहीं है, भारत पाकिस्तान नहीं बन सकता। हम एक सेकुलर स्टेट है, हम एक लोकतांत्रिक देश है। अगर अगर अरविंद केजरीवाल के जेल जाने से भारत पाकिस्तान बन रहा है तो ये थ्योरी, ये थ्योरी ना जनता को हजम होगी ना किसी और को हजम होगी। भारत एक महान लोकतंत्र है और पाकिस्तान तो वैसे कभी नहीं बन सकता। पाकिस्तान का तो पाकिस्तान का तो जन्म ही पचहत्तर साल का है, पुराना है। हमारा जन्म तो आधी काल का है। हम बाप हैं और वो बेटे हैं, इसलिए पाकिस्तान से हमारा कोई मुकाबला नहीं है। आइए बढ़ते हैं आगे, बढ़ते हैं आगे।
जबरदस्ती जबरदस्ती
ये मतलब अपना नेता अंदर जाए तो भारत को पाकिस्तान बना।
दोस्तों सबसे पहले सभी सच्चे देशभक्त और रामभक्त प्लीज कृपया करके कमेंट सेक्शन में जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम और जय श्री राम जरूर से लिख के जाएगा। बात ही दोस्तों आज की इस डिबेट की, तो दोस्तों अभी हाल ही में शराब घोटाले के मामले में ईडी ने अरविंद केजरीवाल को, जो कि चीफ मिनिस्टर है दिल्ली के, उनको गिरफ्तार कर लिया, जिसके तहत दोस्तों आज की डिबेट थी, जिसमें दोस्तों सभी पार्टी के प्रवक्ता, चाहे आम आदमी पार्टी हो, चाहे बीजेपी हो, चाहे अन्य दल हो, उन्होंने अपने अपने पक्ष डिबेट में रखे।
आम आदमी पार्टी का यह कहना है कि बीजेपी सरकार इतनी डर गई है अरविंद केजरीवाल से, आम आदमी पार्टी से, कि उन्हें अब लोकसभा चुनाव से पहले ही उन्हें गिरफ्तार करवा लिया। भाई दूसरी तरफ दोस्तों बीजेपी का साफ कहना है कि उनका इसके अंदर कोई भी रोल नहीं है, जो कुछ भी किया ईडी ने किया है, कोर्ट के तहत ये सब चीज़ हुई है। क्योंकि दोस्तों अरविंद केजरीवाल को 10 समन भेज दिए गए थे पहले, लेकिन एक बार भी ईडी के सामने अरविंद केजरीवाल पेश नहीं हुए, जिसके तहत दोस्तों शक पैदा होता है। क्योंकि दोस्तों अगर इतने ही दूध के धुले थे अरविंद केजरीवाल तो उन्होंने ईडी के सामने पेश क्यों नहीं हुए? अगर सच थे तो सच का सच हो जाता, झूठ का झूठ हो जाता, लेकिन दोस्तों वो एक बार भी ईडी के सामने पेश नहीं हुए और इसके तहत दोस्तों ईडी ने कार्रवाई की और अब उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। आ, मैं तो यही कहना चाहूँगा कि ये कर्मा इसी को कहते हैं, क्योंकि यही लोग 2013, 12, 13 के अंदर बिना सोचे समझे किसी भी पार्टी पे इल्ज़ाम लगाते थे और बाद में कोर्ट में जाके माफ़ी मांगा करते थे। लेकिन जब अब इन पे आरोप लगते हैं तो ये भैया विक्टिम कार्ड खेलते हैं, सिंपैथी कार्ड खेलते हैं और बोलते हैं कि बीजेपी सरकार डर गई है और बीजेपी ने ये सब चीज़ें करवाई है डर के मारे, क्योंकि अरविंद केजरीवाल एक ऐसा चेहरा है जो सीधा सीधा मोदी को टक्कर दे सकता है, जो कि मेरे को नहीं लगता किसी भी एंगल से सही है। अरविंद केजरीवाल अपनी जगह है और मोदी जी अपनी जगह है। खैर दोस्तों आपकी क्या राय है इस, इस डिबेट को लेकर, आपको क्या लगता है अरविंद केजरीवाल कट्टर ईमानदार है या नहीं है? आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर से बताया जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से करिएगा। फिर मिलेंगे दोस्तों ऐसे ही वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।